सब कुछ तो है पहले जैसा फिर क्यों कौंद रहा मौन सिस्कियां की जब जब हो गई तो आह भरेगा कौन मोती ही जब सब खो जाएंगे समंदर में तो सिस्कियां सहे जएगा कौन जब जीत तुमारे लभी खापोश हो गए तो अब गजल कहेगा कौन जब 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 जब। जहां तुम चले गए जहां तुम चले गए जहां तुम चले गए सजदा बजल समराट जनाब जगीत सिंग द्वारा गाई भूई गजलों को इस मन्स से दोरा कर जब जी चित्रा गजल मंच अपनी भावनों को प्रती समर्तिक कर रहा है और ऐसे में हमरे साथ जुड़े आप सबी मौजज़ मैमान जो यहां पर आए हुए है मैं अबर नहीं आप सबी लोगों का तहदिल से इस्तक्वाल करता हूँ मित्रों यह हमारा सावाद के रहा है कि आज हमरे साथ आदरनी श्री श्री रतन जी डाला जो जगजीत सिंग जी के अबिन्द मित्र रहे है और पिछले बीस वर्षों से जगजी चित्रा गजरमच को मारण दर्शन कर रहे है आज हमारे बीचे मैं हमारे आशित श्री वास्तों जी उनसे निवेदन करूँगा कि उनको एक तुलसी का पौदा दे कर उनका स्वाबत करे साथी जगजी चित्रा गजरमच के संस्तापक स्योजर मानिय श्री नरेद जी सतीजा जो हमारे मारत दर्शक रहे है हमारे प्रणा रहे है वे भी आज हमारे साथ मौजूद है मैं श्री नाजेश गंडे से मुझारिश करूँगा कि तुलसी का पौदा दे कर उनका भी स्वाबत करे उर्दू साहित्ते की अपार सेवा करते होए जिन्होंने उर्दू की बहुत सेवा की ऐसे गॉप्टर विना इवायकर भी आज हमारे साथ मौजूद है उनसे भी हमने बहुत प्रेड़ा ली है मैं अमारे मज़के सिकर्ट लीमा श्रीक उस्तुर दिक्सीफ से बजारिक करूँगा कि उनका भी पौदा दे कर स्वाधत करे और आज इस खारेखन को सागार करने में जिन्होंने हमें मदद की है ऐसे सकाव रुट्व पत्र उसके डीजेम श्री सुनीर लोंडे जी भी हमारे साथ मौजूद है मैं आशी श्रीवास्तों की इसे वजारिश करूँगा कि पौदा देखर उनका भी विस्वाधत करेंगी साथ में मैक्स हिर्फिर मंटी स्पेशलिटी ऑस्पेट लोकेशनी लोचन बासा गड़े कश्मीर डेकोरेशन के श्री जहीर बाई ये सब मौज़िस मेमान हमारे साथ है मैं इन सभी लोगों उसे वजारिश करता हूँ कि वे मच्च पे तश्रीव लाएंगे और इन शम्माओं को रोशन करेंगे मैं सभी लोगों से वजारिश करता हूँ जाला जी, सत्याजी, लोन्डे जी तुमा की वे इसमाज प्रदशीन लाएंगे और इन शम्माओं को रोशन करें जिनके उजालों से आज के इस मैफिल हम गजल समराट जग्जी से अच्चना सम्माटे मेडल भी आज हमारा भी चुपस्तित है जuu कमाशनी पुपस्तित गज हमारा भीचस मैफ Despite पूपस्तित गजल जाएंगे काल बाड़ो ना एक्सपोजर गी दिए बाड़ो ना भें अबस अलेक्स तोज़र बाड़ो प्री आगे ठोड़े हमारे पेटरंस ने भी बहुत मदद की थी उन में से दो पान्येश्री कौली साथ और डॉक्टर मुदड़ा भी यहां पे उबस्तित है मैं उनका भी साद़ करता हूँ आप सभी लोगों का धन्यवाद घजल का साज उठाओ बड़ी उदा सहराद नवाए मीर सुनाओं बड़ी उदा सहराद आप लोगों की इजादत से इब्तदा करता हूँ हम दम यही है रह गुजर यार खुश किना गुजर है लाख बार इसी कह कशा से तुम हजार बार जमाना इधर से गुजरा है नई नई सी है तेड़ी बड़े गुजर खुश हो ले जगजी सिंग जिनको आप कितनी भी दफ़े सुने चाहियों का शुवाती कलाम हूँ यहां आखरी हमेशा एक ताज़गी का अनुभव आपको मिलता है बहुत कम ऐसे गाये खुए हैं जो साथ में मुजिक कंपोजिशन में भी अपने उतनी ही महारत रखते हैं जितना गजल गायकी है जहां तक मेरी बहतरीन जानकारी है जनाब जग्जी सिंग एक मात्र ऐसे रचनाकार रहे जो गाते भी उतनी खुबसूरती से थे और गजल की कंपोजिशन भी उतनी ही बाकमाल काबिलियत के साथ करते थे ऐसी विलक्षन प्रतिभाग के स्मूर्टी में आज की ये शाम सजडा जग्जी चितरागजर्मंच के कलाकारों की ओर से उने पेश किया जा रहा है मैं आप सभी मौजज मेमानों का बहुत शुक्र गजार हूँ क्योंकि बहुत होसला आपने हमें दिया है एक किसम से ऐसा लग रहा है कि घर का ही कोई बाशिंदा जो है बैंकुल वासी हो गया है और आप सभी लोग सांतवना देने के लिए आप जगजी चितरागजर्मंच के साथ यहां खड़े है मैं चाहूँगा कि गजर्मंच की जो शमाय यहां रोशन हुई है और उसको अपनी आवास के जरीए से उजालों की शक्र जो बख्षते रहे हैं जना आप शिशिर पाखी साथ आप सभी के बहुत परिचित वज़रगायक जिनके तक्रीबन सो रेलों अभी तक के आपकी पेशे मज़र्म हो चुके है वो अपनी आवास के साथ आदरान जरी के तोर पर जिग जी जी कागाया हुआ ये भजन हे राम प्रसूत करें और आप सभी से अनुरूद है कि इस राम भूनी में अपने सोलों को भी संभिलित करें जना आप शिशिक पाखी ये राम ये राम जब वेसाच वेदेरो ना ये राम ये राम ये राम ये राम तूही माता तूही प्रिताः तूही माता तूही प्रिताः तूही पोहरादा काश्ता तेरा तेरा तूही माता तूही माता तूही माता तूही माता तूही प्रिताः तूही पिगाड़े तूही सवाड़े तूही पिगाड़े तूही सवाड़े इस जग कैसा आए दा तेरा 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 तूही चत्तापा विश्व विधाता तूही चत्तापा विश्व विधाता तूही सुपहतो निशार ए राम ए राम, ए राम, ए राम, ए राम जन में साचोते डामा पिराए, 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 पिराए याद आ रहा है वो वग आंट फर्वरी वर्ष 1941 श्री गंगा नगर राजिस्तान में जहां अवतार सिंग जी धीमन के घर पे जगजी जी का जहनुन हुआ था प्रारम में उनका नाम जगमोन रखा गया अब जगमोन हो या जग जी जग तो उन्होंने चीतना ही था अपनी आवास की बदोलत सफर शुरू हुआ संगर्श का भोडलों में उन्होंने कई दफे गाया गोईद्वारों में गाया छोड़ी छोड़ी महफिलें की और फिर काम ना सिर्फ उनकी कामियावी का हुद्वान बनी बल्कि जग जी जी की परचान भी बनी शिशिक जी की आवाज में मुलाइज़ा पर्माद है बात निकले की तुफ्र दूर तरक जाएगी बोग बेवचे हां पोदा सिर्फ का सबग पूछेंगे ये भी पूछेंगे तुम इतनी परिशाद क्यों हो ये प्रिश के हुचेंगे नका पूछेंगे तुम इतनी पर दुम इतना सिर्फ का जी की ने एक जी की तुम होएगे ये बातों इतना सिर्फ एक नहाएगे गुजरे हुए सालों की तरफ चुडियों पर कई तन से पिये जाए के कापते हाथां दे फिकर कसे जाएंगे दो में साल है फर्क बात तक आना ने दे बातो बातों में मेरा सिकर भी दे आरेंगे बातों बातों मेरा सिकर भी दे आरेंगे उमकी बातों पर सरासा भी असर मत दे आरेंगे बातों मेरा सिकर भी असर मत दे आरेंगे चाहि कुछ भी हो सवाला आत्म करना हूं से चाहि कुछ भी हो सवाला आत्म करना हूं से मेरे बाए कोई बात तब करना हूं से पात निकलेगी तों दूर तलख जाएंगे बात निकलेगी और धर दूर तलख दे दी दूरियों के इस फासले को बगौन गुजार साथ कुछ यू ना पाजाए कि खुश्बू जैसे लोग मिले अफसाने में एक पुराना ख़क खुला एंजाने में शाम के साए बालिश्तों से नापे हैं कितनी देर कर दी चांद में आने में चांद आज आया भी तो उसी मायूसी के साथ क्योंकि वो अपने प्यारे जिक जीट को देख नहीं सकता ये वक्त है कि जब कोई होश में नहीं रहना चाहता क्योंकि होश में रहने से फिर वो यादें बुलबुरों की तरो भर कर आएंगे खामोश होने को जीट जाता है बेखुद होने को जीट जाता है जीटी संग ने अपनी गजल गायकी में गजल लिफने वालों का जो सफर तै किया है अपनी गायकी के जरीये से वो आकर रुपता है निदा फाजली साथ के इस कलाम पर जिसे पेश कर रहे हैं शिशिर बाठी कर रहे हैं शिशिर बाठी कर दो बहुड़ी का जीज है भूश्वारों को खब ए बहुड़ी क्या चीज है ऀश्ब ही के जरी फिर समझे लिस्शक की जरी के लिए समाझी जे अजडी का दिजए आए तुष्मा ओख। प्कोर अजडों के लगब जडी का दिजए कर दो कर दो से नजरे क्या मिली रोशन फिजाने को दए खब में जाना प्यार की जादो घरी क्या जीज है इश्ट की जडे तिर समझे स्थिर्दी यार किर्दी में